रूप प्रकृति ने लिया मनोहर, नूतन कर श्रृंगार। है पुष्पों की छटा मनोहर, भ्रमर करे गुंजार। है पुष्पों की छटा मनोहर, भ्रमर करे गुंजार। खिले फूल कलियाँ मुस्काई, खिले फूल कलियाँ मुस्काई, आई बसंत बहार, आई बसंत बहार। फूलों को इस तरह से खिला देखकर आपका मन भी प्रसन्न हो जाता है। और जब एक गार्डनर अपने गार्डन में इस तरह से खूबसूरत सी छटा देखता है तो मन अपने आप ही खिल सा उठता है। और इस तरह खिले खिले फूल नज़र आ रहे हैं क्योंकि हमारे यहाँ दो दिन से हो रही है बारिश और बारिश में धुल कर ये और अच्छे लगने लगे हैं। साफ़ सुथरे बिल्कुल हो गए हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज मुझे काम करना है, इन पर पहचान लिया होगा आपने। ये है money plant और इतनी खूबसूरत खूबसूरत प्लांट फूल देखने के बाद आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसे डस्टी डस्टी money plant आपको क्यों दिखा रही हूँ। तो जो कुछ है वो आपके सामने है। फूलों के पेड़ एकदम हरे भरे खूबसूरत से लग रहे हैं और ये money plant है, बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे हैं। कारण ये है कि ये money plant एक्चुअल में रखे हुए थे मेरे बालकनी गार्डन में, जो फ़र्स्ट फ्लोर की बालकनी है उसमें, और काफ़ी दिन पहले लगाए थे मैंने, लगभग दो साल पुराने हैं और अभी तक बढ़िया चल रहे थे। लेकिन अब वहाँ पर जो ग्राउंड फ्लोर है हमारा, वहाँ पे अब दाल की प्रोसेसिंग, दाल की एक मिल लग गई है, वहाँ पे डस्ट बहुत उड़ती है और इसी डस्ट की वजह से सारे प्लांट्स जो है इस तरह के हो चुके हैं। और मैंने अपना बालकनी गार्डन अब ख़त्म करने का निर्णय लिया है और वहाँ से मैं सारे प्लांट लेकर आई हूँ। तो रूट्स आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा हो गई हैं। सारी रूट्स को हटा देना है काट के, और जितने भी लंबे लंबे से money plant दिख रहे हैं इनके छोटे छोटे हिस्से में निकालूंगी जहाँ पे जड़ है, बस बहुत छोटे छोटे से प्लांट लगाऊंगी और जितना एक्स्ट्रा है उसका कुछ यूज हो जाएगा, कंपो कंपोस्ट बिन में डाल दूंगी तो आगे जाके खाद बनेंगी। फ़िलहाल पॉटिंग मिक्स तैयार कर लेते हैं। तो पॉटिंग मिक्स के लिए मैंने अपने इन पुराने ही गमलों की मिट्टी को लिया है। कारण ये है कि इसमें बहुत सारा कोकोपीट मैंने डाल रखा था और उसमें मैंने जितनी मिट्टी थी उतनी ही लगभग मैंने गोबर खाद मिलाई है और ऊपर से डाला है ये नीम खली, क्योंकि अच्छा फंगीसाइड भी है और साथ में खाद का भी काम करती है और एप्सम सॉल्ट। आप जब भी कोई लीफी प्लांट लगा रहे हो, money plant है और सोवर प्लांट होते हैं जैसे डिफेनवेकिया है, ये सारे जितने भी इंडोर प्लांट्स होते हैं अधिकतर लीफी ही होते हैं। इनको लगाने में अगर आप गोबर खाद का यूज़ करते हैं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि गोबर खाद में नाइट्रोजन बहुत होता है और नाइट्रोजन जो काम करता है आपके पत्तियों को बहुत अच्छे से बढ़ने में मदद करता है, बहुत ग्रीनरी देता है। तो गोबर खाद का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। तो मैंने अपना पॉटिंग मिक्स इस तरह से भर के और गीला कर दिया है ताकि हम जब प्लांट लगाएं तो अच्छे से सेट हो जाएं। प्लांट पहले लगा के पानी देते हैं तो कहीं ना कहीं इधर उधर होते हैं, तो मैंने पहले से ही गमलों को अच्छे से गीला कर लिया है। और इस तरह से देखिए छोटे-छोटे से मैंने मनी प्लांट्स के हिस्से निकाल लिए हैं, जड़ भी दिख रही है आपको इस तरह से। और बस बहुत ईजिली, मिट्टी पहले से गीली है, बस आपको ऐसे रखना है और उंगली की सहायता से इस तरह से दबा देना है। बहुत आसान तरीके से लग जाएगा इस तरह से और बहुत जल्दी विद इन वन मंथ ये पूरा भर जाएगा अपने आप ही। और बहुत घना मैं नहीं लगा रही हूँ क्योंकि न्यू न्यू लीफ आएंगी तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। और पहले से ही इतना मतलब प्लांट जो है मेरा डस्टी सा है, गंदा सा, तो बहुत ज़्यादा घना नहीं लगा रही हूँ, यह बहुत जल्दी भर जाएगा। और ये सिंगोनियम का एक प्लांट है, इसको निकाल के मैंने लगाया है, जो बड़ा बड़ा काफ़ी था उसको हटा दिया है। ये देखिए लगा दिया। अब यहाँ पे एक डंडी लगा दूंगी ताकि ये बिखरा बिखरा है, ये पूरा एक बंच सा नज़र आने लगे। फ़िलहाल और काम कर लेती हूँ और जितनी ये लेंथी लेंथी से हैं, लंबी लंबी सी, इनको हटाऊंगी और जहाँ पर मुझे दिखेगा छोटा सा प्लांट उसी को बस लगाऊंगी जिसमें जड़ भी हो।
तो यहाँ पर मैंने सारे money plant लगा दिए हैं। देखने में अच्छे नहीं लग रहे हैं क्योंकि पत्तियाँ बहुत गंदी सी हो गई हैं और साफ भी नहीं होंगी, इनको कितना भी धुल लीजिए। और इसके बाद जब नई ग्रोथ आएगी तब इनकी खूबसूरती निखर कर आएगी। तो I hope video आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।